यही सरकार पहले थी, इसी विचारदारा की सरकार आज है, वहाँ कोई किसान का प्लेट फारम नहीं है, आज बिहार का किसान सब से जज़ाद है, खराविस के दिए, वहाँ पे लेवर तयार होती है बिहार में, और यही हाल पूरे देश का हुआ है, यूगर देश पे बड़ पूरे देश की प्रोब्लम है, MSP गारंटी कानून, पूरे देश की प्रोब्लम है, स्वाविनाथन कमेटी के रिपोर्ट, बिजली अमेंटमेंट बिल, करजा, यह सारे इसू है, देश में बहुत किसान संगठन है, अलग-अलग प्लेट फारम से यह समश्य यूटती रहे जो भी जाएगा समश्य वही रहेगी, अगर हम करनाटक में आज हैं, तो यहाँ पर कोकोनेट फारमर्स की अलग प्रोब्लम आएगी, यहाँ पर पेड़ी के किसान की आएगी, यहाँ पर राइस का किसान होगा, यहाँ पर वीट का होगा, अलग-अलग प्रोब्लम आएग हम अगर कास्वीर बजाएंगे तो सेव के किसान निक्याएंगे हम बिहार में जाएंगे तो वहाँ पर तो मंडिया खतम कर दी यही सरकार पहले थी इसी विचारदारा की सरकार आज है महाँ कोई किसान का प्लेट फारम नहीं है आज बिहार का किसान सब से ज़्याद है खराब इसके दिवे वहाँ पे लेवर तयार होती है अब बिहार में और यही हाल पूरे देश का हुआ है क्योंकि देश पे बड़ी कंपनिया जो पूंजी बाद है उनका एक संगठन बन गया और उनकी एक पॉल्टिकल पार्टी बना लिए उनको इस देश पे कब जा कर लिया तो यह दिक्कत आएगी दिल्ली के लिए कोई एक दिन पहले चल दिया कोई दो दिन बाद मा जाएगा अगर उनके साथ में कोई अंजस्टिट होगी उनको सरकार ने दिक्कत पैदा करी तो वे किसान ना हमारे से दूरी पे है और ना हमारे से दिल्ली दूरी पे है उनसे बाचीत करें जब दिल्ली में तेरा महिनी आंदोलन चला तो हमारी बारा दोर की बारचीत हुई है भारा सरकार ने 22 जनवरी 2021 से हमारी कोई बात भारा सरकार से नहीं हुई है तीन साल बाद में ये बारचीत सुरू हुई है सिन्युक्त मौर्चा अभी इस मौमेंट में नहीं है किसान सिन्युक्त मौर्चे की 16 फर्वरी की कौल है ग्रामीन भारत बंद करने की कौल है ये भी किसान संगा ठंसे हैं ये दिल्ली के लिए चल दिये लेकिन हम इनके समर्थक में हैं अगर ने के साथ में कोई छेड़कार ने होगी तो हम इनके सपोर्ट में आएंगे लेकिन सर्कार ये कह रहे थे लगाता है